कांग्रेस 5 अगस्त को विरोध प्रदर्शन करने जा रही है। इस वक्त की यह बड़ी जानकारी लखनऊ से सामने आई है। बढ़ती महंगाई और बेरोजगारी के खिलाफ कांग्रेस का ये बड़ा प्रदर्शन होने वाला है। सभी जिला मुख्यालय पर कांग्रेस धरना देगी। राजभवन पर भी कांग्रेस कार्यकर्ता विरोध प्रदर्शन करेंगे। इस वक्त की यह बड़ी और अहम जानकारी आपको दे रहे हैं। न केवल उत्तर प्रदेश की अगर बात की जाए तो पूरा देशव्यापी प्रदर्शन भी कांग्रेस का एक तरफ देखा गया था, जहां पर महंगाई को लेकर उसने संसद में भी लगातार आवाज उठाई थी और एक ही पूरा विपक्ष होकर आवाज उठाता हुआ नजर आया था। हालांकि सत्ताधारी पार्टी ने इसका जवाब भी दिया था, लेकिन अब उत्तर प्रदेश की जो स्थिति है उसको देखते हुए एक बड़ा प्रदर्शन करने जा रही है कांग्रेस। और ज्यादा जानकारी के लिए संवाददाता रामानुज भट्ट हमारे साथ जुड़ चुके हैं। रामानुज, देखिए लगातार कांग्रेस महंगाई को लेकर प्रदर्शन तो करती रहती है, लेकिन ऐसे में इसका असर कहीं भी देखने को नहीं मिलता है, ना सरकार पर और ना ही जमीनी स्तर पर।
हिमानी, अगर बात की जाए कि जिस तरीके से कांग्रेस ने पाँच तारीख का दिन निर्धारित किया है कि वो पूरे प्रदेश के अंदर और देश के अंदर देशव्यापी जो है प्रदर्शन करेगी और सभी जिला मुख्यालय पर यह प्रदर्शन होना है। और इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि इस बार सभी को एकत्रित होने को कहा गया है। सभी जो कार्यकर्ता हैं कांग्रेस के वो इकट्ठा होकर जो है अपने जिला मुख्यालय पर जाएंगे। और इसके साथ साथ अगर लखनऊ राजधानी की अगर बात की जाए तो राजधानी के अंदर राजभवन के बाहर जो है अपना विरोध प्रदर्शन जो है दर्ज कराएंगे, जिसमें सिर्फ महंगाई को लेकर, बेरोजगारी को लेकर लगातार सवाल खड़े कर रही है कांग्रेस। और इस बार भी इसी विषयों को लेकर जो है सरकार को घेरने की कोशिश है और अपना विरोध प्रदर्शन दर्ज कराकर कहीं ना कहीं जनता के बीच एक पैठ बनाने।
रामानुज रामानुज यहाँ पर ये भी बिल्कुल देखिए, यहाँ पर ये भी जानने की बात है कि देखिए जब भी चुनाव आते हैं या फिर चुनाव नजदीक होते हैं तो कांग्रेस सिर्फ दो मुद्दों पर घेरने की कोशिश करती है, लेकिन उसका असर भी देखने को नहीं मिलता है और जनता भी साथ देती हुई नजर नहीं आती है चुनावों में। तो अब कांग्रेस अपना नीति क्यों नहीं बदलती या फिर कोई एक स्ट्रांग एजेंडा क्यों नहीं सामने रख पाती है?
देखिए, कांग्रेस जो है अभी फिलहाल अगर बात की जाए यूपी के अंदर कोई ऐसा चुनाव, महत्वपूर्ण चुनाव अभी नहीं है वर्तमान के अंदर, लेकिन कांग्रेस के नेता साफ कह रहे हैं कि एजेंडा नहीं, हम आम जनता की बात करते हैं, आम जनता के मुद्दों को उठाते हैं और उन्हीं मुद्दों को लेकर हम जनता के बीच भी जाते हैं और जनता भले ही स्वीकारे या ना स्वीकारे, लेकिन साफ कह रहे हैं कि बढ़ती महंगाई का असर कहीं ना कहीं जनता तक पड़ा है, जनता को ऊपर पड़ा है और उसका असर जो है, परिणाम जो है वो आने वाले समय में दिखेगा, जिसके चलते जो है आम जनता के बीच में रहने की कोशिश है कांग्रेस की। और लगातार उन मुद्दों को, चाहे वो बेरोजगारी की बात की जाए, चाहे वो बढ़ती महंगाई की बात की जाए, ये दो ऐसे विषय हैं जो आम जनता से सरोकार रखते हैं और इसीलिए कांग्रेस लगातार इन विषयों को उठा रही है। और कांग्रेस चाहती भी है कि कांग्रेस आम जनता की जो महंगाई है, जो जिस तरीके से स्थिति खराब हुई है, आम जनता की जेब पर ज़्यादा असर पड़ा है, उसको कम करने के लिए लगातार कोशिश कर रही है। लेकिन कांग्रेस की स्ट्रेटजी की अगर बात की जाए तो कांग्रेस अभी वर्तमान में सिर्फ इन प्रदर्शन से अपने कार्यकर्ताओं को बूस्ट कर रही है, अपने कार्यकर्ताओं के साथ साथ उन लोगों तक जाने की कोशिश कर रही है, नए कार्यकर्ता बनाने की कोशिश कर रही है कि आम मुद्दे जो हैं जनता के, उनको उन्हीं से उनका सरोकार है। तो ये सारी स्ट्रेटजी की तरह ही कांग्रेस काम कर रही है कि जो महंगाई और बेरोजगारी दो ऐसे मुद्दे हैं जो कहीं ना कहीं लगातार आम जनता को छूते हैं। चाहे वो युवाओं की अगर बात की जाए तो बेरोजगारी से युवाओं की जो स्थिति है वो कहीं ना कहीं छुपी नहीं है देश के अंदर। और इसके साथ साथ महंगाई की अगर बात की जाए तो महंगाई को लेकर भी कहीं ना कहीं सवाल खड़े करें, आम जनता ने भी सवाल खड़े करे, चाहे जीएसटी की बात की जाए, जीएसटी के साथ साथ तमाम जो और जिस तरीके से महंगाई का जो बढ़ना है, चाहे वो सिलेंडर की बात की जाए, चाहे जो है और खाद्य पदार्थों की बात की जाए, तो सभी वो मुद्दे हैं जो आम जनता को सीधा इफेक्ट करते हैं।
जी
और इन्हीं मुद्दों को लेकर कांग्रेस लगातार प्रदर्शन पहले भी कर रही थी और अब भी कर रही है।
जी
सिर्फ स्ट्रेटजी में इतना बदलाव है कि अब इससे युवाओं को जोड़ने की कोशिश है, गांव-गांव जाने की कोशिश है और इस प्रदर्शन के जरिए ये दिखाना है कि जनता के साथ कांग्रेस खड़ी है।
जी देखिए, इससे पहले भी अगर विधानसभा चुनावों की बात की जाए जो हाल ही में हुए, उसमें भी कांग्रेस ने एक नई स्ट्रेटेजी लाई, जहां पर महिला सशक्तिकरण की बात कही, priyanka gandhi ने भी नारा दिया और अब युवाओं के लिए 2024 का चुनाव है और दो युवाओं को जोड़ने का प्रयास जो है संगठन को और मजबूत करने का प्रयास कर रही है कांग्रेस।
जी हिमानी।
पर इसका क्या असर देखने को मिलने वाला है आने वाले समय में उत्तर प्रदेश में, क्योंकि उत्तर प्रदेश में एक तरह से कांग्रेस का सुपड़ा साफ ही नजर आता है।
देखिए हिमानी, अगर बात की जाए उत्तर प्रदेश सबसे बड़ा राज्य है, चाहे विधानसभा सीटों के हिसाब से गिना जाए, चाहे विधान परिषद की सीटों के हिसाब से गिना जाए या लोकसभा के हिसाब से गिना जाए, तो लोकसभा के अंदर भी कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश अपना अलग दमखम रखता है। और उत्तर प्रदेश के अंदर जिसने उत्तर प्रदेश की जनता को अपनी तरफ कर लिया, ये मानिए कि उसका आधा रास्ता साफ हो जाता है केंद्र में सरकार बनाने का। और ऐसे में कांग्रेस यही कोशिश कर रही है, भले ही कांग्रेस नाकाम हो रही है लगातार, चाहे वो 17 की बात की जाए, चाहे वो 22 की, 19 की बात की जाए, फिर उसके बाद 22 की बात की जाए, तो सब में लगातार वो जो है रिजल्ट नहीं आ पाया जो 2009 का रिजल्ट रहा, 2004 का रिजल्ट रहा।
बिल्कुल
लेकिन कोशिश है कांग्रेस इस बार भी जो है जनता के बीच जाकर यही कोशिश कर रही है कि 2004 और 2009 के आंकड़े को एक बार दोहराने की कोशिश है। और ऐसे में जनता की अगर बात की जाए तो जो योजनाएं हैं, हालांकि सरकार योजनाएं भेज भी रही है, लेकिन उसके साथ साथ महंगाई भी कहीं ना कहीं एक विषय बना हुआ है आम जनता के बीच में, और उसी का फायदा कांग्रेस उठाने की कोशिश कर रही है।
जी बिल्कुल, देखिए कांग्रेस जो है लगातार प्रयास कर रही है, एक्टिव मोड में भी नजर आ रही है।
जी हिमानी।
कह लीजिए कि एक बार फिर कांग्रेस जो है पार्टी में जान फूंकने की कोशिश कर रही है। बहुत बहुत शुक्रिया रामानुज आपका तमाम जानकारी साझा करने के लिए।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.
डाउनलोड कीजिए Jantantra tv ऐप को, जो कि अवेलेबल है गूगल प्ले और ऐप स्टोर पर। अधिक जानकारी के लिए अभी डाउनलोड करें।